हेलो फ्रेंड्स माई नेम इस राजकिस बहिंड और वाचिंग माई चेनल विजंटकिंग तो फ्रेंट्स आप सब्कोपने चेलिंड्सकर사 के बारे में मैं nutr इस पॉइंट्स पूइंट्स पुरा सिंपल तरिके से आप लोग समझ बाएं बता दूंगा उत नोड सके साथ तो फ्रेंट्स वीडियो को एन तक दखिएगा अगर आप बीच में से स्कीप करेंगे तो समझ नहीं पाइंगे तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को स्क्लेरा में हमारा कोलाजन फाइबर्स फाइबर्स टीसू यह सारे चीज़ प्रेजेंट होते हैं जिसके बज़े से हमारा स्क्लेरा जो है हुआइट इस कलर में दिखता है तो फ्रेंट्स आप डियाग्राम में देखिए ठीक है यह मैं ड्रोग यहां हूं दो आउटर सर्फ स्का 5 x 6th टीक है थाएब 6 पाट होता है एंड यह हमारा कर्निया होता है वह हमारा आइका वान भै शीक्स पर होता है ठीक है सकेर्णा और फ्र्स पॉस्टिर फिफ्सिट अप एक्स्टेवर्णाल ट्रूनिक टीसू अब टी आईबल ठीक है जुमें बचया था हमारे स्क्ले स्क्लारा होता है यह दिख कि यहां से इहां से कॉंटीनू करता है जिसको हम कहते हैं कोर्णिया ज्वेंट्र में होते हैं है अब सीफ सप्मेश्वेनल डूर्प Ale Aug फिरे माद होते हैं जो हमारा स्क्लेरा होता है उसका मदकाना उसका propose सर्फेस में ठीक है जो कि यह हार्डेस्ट लियार होता है मैं इसके रिगाइडिंग्स और डिटेल्स में आपको बताऊंगा आगे जाकर ठीक है तो फ्रेंस आप चलते हैं करते हैं तो नेक्स्ट लियर क्या आता है जो मिडिल लियर होता है जिसको हम कहते हैं इसको हमारा स्क्रीन पर देख सकते हैं जो हमारा आउट रसर्फेस में हुआटिस्ट क्लेर का प्रों दिख रहा है ना उसको हम कहते हैं स्क्लियर Awesome नो आज तो फ्रेंट सबमेल चलते हैं स्ट्रोक्टर में बाή में बात करते हैं तोस्ट कीम के त्लेमिज सेटेल में मुचमती ने बरे तनीसलिद 2 एस स्क्लेर स्वहाग भेके तरीक है तो कर संचिर यह साथ होते हैं हमारा structure of the sclera के बारे में अब यह हम टेनन स्केप्सूल, sclera sphool and livenous sirvosa के बारे में बात करेंगे details में So friends अब जान लाएते हैं टेनन स्केप्सूल के बारे में जो की हमारा एक sclera का structure होता है ठीक है टेनन स्केप्सूल, facial sheet of eyeball, it is the facial sheet of the eyeball also known as facial bulby capsule of tanon bulbar sheet ठीक है, it is a thin fibrous membrane envelops the eyeball from optic nerve to the limbus ठीक है friends, इसका मतलब क्या है मैं आपको diagram के थूँ समझा देता हूँ, okay तो friends देखिए, टेनन स्केप्सूल, it is a thin fibrous membrane envelops the eyeball from optic nerve to the limbus ठीक है, मैं diagram drop कर दिया हूँ, ठीक है, देखिए, यह जो tanon skepsule होता है वो एक thin fibrous membrane होता है, ओके, जो की हमारा optic nerve से शुरू होके, limbus तक जाता है यहाँ से शुरू होके, यहाँ से शुरू होके, यहाँ तो जाता है, limbus तक, limbus में जहाँ पर हमारा cornea and sclera mid करते है इन दोनों का junction को हम कहते है, limbus ठीक है, तो friends, जो हमारा tenon skepsule होता है, thin fibrous membrane हो हमारा optic nerve यहाँ से शुरू होके, limbus तक जाता है यहाँ से इस तरह भी हैसे move करते करते है, यहाँ तक, limbus तक होता है अब next point में जाता है, scleral spore, scleral spore is an annular structure composed of collagen in the hymene, it is a circular rise of scleral, present on the inner side of corneoscleral junction Okay friends, मैं आपको बता जाता हूँ क्या होता है, जो हमारा scleral spore होता है, ठीक है, वो इधर corneoscleral junction, means, यह limbus ठीक है, जहाँ पर हमारा cornea and scleral med करते हैं, ठीक है, वहाँ पर से bulging out होके रहता है, pop out, ठीक समझ रहे न, मतलब ऐसे देखे, यह हो ऐसे थोड़ा ऐसे फूल गर र होता है, वहाँ पर scleral spore जो हमारा जाता है, थोड़ा bulging out होके रहता है, थोड़ा ऐसे फूल कर रहता है, ठीक है friends, इस जगह पर ऐसे जाता है, यहाँ पर ऐसे थोड़ा होके जाता है, तो friends, अब चलते है, scleral spore का next point में, it attached internally to the trabecular meshworks and posturally by portion of cellular reverie, internally by trabecular meshworks, तो यहाँ बो यहाँ पर जो उसका जो anterior part कहां, trabecular meshwork के साथ आटाज होके रहता है, and जो posterior part है, वो portion of ciliary body के साथ आटाज होके रहता है, जो हमारा ciliary body है, इसके कुछ portion के साथ आटाज होके रहता है, ठीक है, यह होता है हमारा scleral spore के बारे में, ठीक है, अब चलते है next point में, that is lamina srivoza, okay friends देखिए, lamina srivoza, it is mesh और net like structure, present behind the optic disc in the sclera, the pores in the lamina srivoza are visible as laminar dot sign in advanced glocomatous atrophy, okay friends, देखिए, यह जो हमारा lamina srivoza होता है, वो mesh like और net like structure होता है, जो कि हमारा optic disc के पीछे present होता है, sclera में, okay friends, अब चलते हैं, next point में, the pores in the lamina srivoza are visible as laminar dot sign in advanced glocomatous atrophy, ठीक है, it means advanced glocomatous atrophy के दोरान, ठीक है, जो हमारा lamina pores होता है, ठीक है, ओ कैसे दिखते हैं, laminar dot sign की तरह, clear friends, यह होता है हमारा lamina srivoza के बारे में, ठीक है, अब next चलते हैं, layers of sclera के बारे में, ठीक है, हमा sclera होता है, उसका 3 layers होते हैं, first that is episcleral, second lamina fuse and the third one that is the sclera propore, okay friends, यह 3 layers होते हैं, हमारा sclera का, okay friends, अब देखिए, हमारा sclera का first layer होता है, episcleral, ठीक है, it is a small thin layer in between sclera and conjunctiva, ठीक है, जो हमारा episcleral होता है, ओ हमारा conjunctiva and sclera के बीच में होता है, ठीक है, तो friends, जो conjunctiva हमारा sclera के उपर होता है, उसको हम कहते हैं, बलबला conjunctiva, ठीक है, तो वही जो episcleral होता है, ओ हमारा sclera and conjunctiva होता है, clear friends, it is a small thin layer in between sclera and conjunctiva, जो कि यह thin layer होता है, small thin layer, clear friends, अब देखिए, next point में, superficial aspect of sclera, ठीक है, next point, bundles of collagen circumferentially arranged, ठीक है, bundles of collagen of fiber क्या होता है, circumferentially arranged होके रहते हैं, इस layer पे, next, rich blood supply and trolley, ठीक है, यह जो layer होता है, episcleral, इसमें हमारा blood supply होता है, ठीक है, यह एक vascularized layer होता है, ठीक है, जिसमें blood bezels होते हैं, next point, thin dense vascularized layer of connective tissue, ठीक है, thin dense vascularized layer of connective tissue, ठीक है, next point आते हैं हमारा fine fibroblast, macrophages, lymphocytes also present in this layer, क्या-क्या होते हैं, fibroblast, macrophages and lymphocyte, episcleral में present होते हैं, clear friends, अब जान लेते हैं, the second layer of the sclera, that is scleral propore, okay, it is a vascular structure, consists of bundles of collagen fibers, ठीक है, okay friends, यह जो sclera का second layer होता है, इसमें blood bezels नहीं होता है, यह a vascular structure होता है, and इसमें क्या bundles of collagen fibers होते हैं, clear friends, अब बात करते हैं, second point, that is, deficiency in water winding substances accounts for this sclera doll white color, ठीक है, यह जो layer है, इसमें water winding substances हैं, जो कि हमारा water को absorb करते हैं, वो substance काम होते हैं, जिसके बज़े से हमारा, जो sclera doll white color का होता है, यह एक बहुत ही महत्वर रोल प्ले करता है, जिसके बज़े से हमारा sclera है, वो doll white color में रहता है, clear friends, अब चलते हैं, the third layer, that is, lamina fusca, ठीक है, it is innermost layer in between the sclera and outer layers of choroid and ciliary body, ओके फ्रेंट्स, यह जो layer है, lamina fusca, यह हमारा innermost layer है, ठीक है, क्योंकि यह third number layer में आता है, इसलिए हो innermost layer है, ठीक है, जो कि हमारा sclera and the outer layers of choroid and ciliary body के बीच रहता है, ठीक है, जैसे कि आम जानकते है, sclera के बाद के हमारा क्या आता है, ठीक है, and choroid में हमारा ciliary body भी होता है, ciliary body and iris होता है, जिसको हम कहते है, evia और eval drug, ठीक है, तो friends, यह जो layer होता है, यह sclera and choroid and ciliary body के बीच में रहता है, ठीक है, जिसको हम कहते है, lamina fuse का, यह layer, ठीक है, तो friends, देखिए, अब next one, it is brownish color owning to presence of pigmented cells, ठीक है, इस layer पे हमारा pigmented cells होते है, ठीक है, यह जो layer होता है, यह किसके साथ आटाज़ो के रहता है, जिसके मैं पहले बता चुका हूँ, आपको, koroid के साथ आटाज़ो के रहता है, किसके थुना, fine collagen fibers, चलते हैं, next point में, brown color is due to presence of melanocytes, ठीक है, जो pigmented cells होते हैं, उस पे हमारा melanocytes presence होते है, जिसके बज़े से हमारा जो यह layer है, brownish color का होता है, clear friends, यह हो गया हमारा जो sclera का 3 layers, friends, जो sclera का 3 layers, आप अपने screen के उपर भी देख सकते हैं, first layer that is episcleral, second one that is sclera proper and the third one that is lamina fuse का, okay friends, यह 3 layers होते हैं, हमारा sclera का, जैसे कि आप diagram में देख सकते हैं, okay, friends, आप बात करते हैं, blood supply and nod supply of the sclera के बारे में, ठीक है, अब चलते हैं, nod supply, nod supply is by ciliary nods of trisiminal nods, ठीक है, जो हमारा sciliary nods का trisiminal nods जो होता है, ठीक है, उसके थूरू हमारा sclera में nod supply होता है, ठीक है, कुछ doubt से तो comments कीजिए, अगर इस तरीके से आप और भी वीडियो देखना चाहते हैं, anatomy, physiology and eye disease के बारे में, तो please हमारा sclera को subscribe करके, bell notification all पर रख दना तक आने वाले हर वीडियो का notification आपको त्योंत मिल सके, आप हमारे साथ हमेसाथ जुड़े रहें, तो चले दोस्तों, तब तक के लिए, bye bye, take care, see you in the next video, thank you so much.